गुट मॉर्निंग बच्चों आज हम स्टैंडर सेवन्थ का यूनिट वन का एक्टिविटी फाइव पढ़ेंगे ये एक स्टोरी है ये स्टोरी कैसी है जिसे हम रात में सपने देखते हैं ना सपनों में रात में हम सपने अजीब अजीब सा देखते हैं और कुछ सपने हमको अच्छे लगते तो हम क्या कहते हैं हम इस सपने को सच करके दिखाएंगे इसमें भी सेव वही बताया गया ओके चलिए देखते हैं इस चैप्टर में क्या बोला गया है It was 11th April 2011, 11 April 2011 का दिन था It was Tejasvini's 12th birthday यह Tejasvini का 12 मा जनम दिन था Her father gifted her a beautiful bicycle उसके पिता जी ने उसे एक सुन्दर साइकल उपहार में दी Beautiful means होता है सुन्दर, Gift means होता है उपहार और Bicycle means क्या होता है साइकल It was a unique bike, unique means होता है बहुत अद्भुत सबसे अलग जिसको कहते है उसे unique कहते है यह बहुत अद्भुत, बहुत अच्छी साइकल थी Blue in color, a soft seat, a little bell and a rare view mirror नीला color, मुलायम, गदी, छोटी सी घंटी और पीछे का द्रिश देखने के लिए आईना भी था Rare view means होता है पीछे का द्रिश, mirror means होता है आईना वेन तेजस्विनी saw her bicycle जब तेजस्विनी ने अपनी साइकल देखी उसने क्या कहा? वाओ, वाओ She felt proud, proud means होता है गर्व उसे गर्व का अनुभव हुआ She placed her foot on left pedal and yield उसने अपने पेर को बाएंग पैडल पर रखी और बोली Here I go, who, who, low में चली, who, who She moved faster and faster वा तेजी से और तेजी से साइकल चलाने लगी She went to the river bank, river bank means होता नदी का किनारा वा नदी के किनारे गई She enjoyed riding the beautiful bicycle on this rough path Enjoy means होता है, आनन्द लेना Bicycle means cycle, rough path means होता है जो उबडखाबर रास्ते होते हैं उसे कहते हैं तो वा उबडखाबर रास्ते उपर साइकल चलाने का आनन्द ले रही थी She was riding at her top speed Top speed मतलब होता है, जो सबसे ज़्यादा गती होती है उसे कहते हैं तो वहाँ अपनी सबसे ज़्यादा गती से साइकल को पैडल मार रही थी Then she noticed a red button near the bell तभी उसने क्या देखा? घंटी के बाजू में एक छोटी सी लाल बटन को देखा What was that? वह क्या था? मतलब उसे बहुत सौक लगा कि यह red button तो है, पर यह किस चीज के लिए है? Sip push the button उसने क्या किया? वो जो red button, लाल बटन थी उस बटन को उसने दबा दिया Push मतलब होता है, दबाना Low and behold चलो आगे देखते हैं There came out a big fan on her rare well Big fan means होता है बड़ा सा पंखा उसके पीछे के पहिये से एक बड़ा सा पंखा बाहर निकल कर आया The fan started rotating Rotating means होता है घूमना तो पंखा क्या हुआ? घूमना सुरू हो गया Vroom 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 जब पंखा घूम रहा तो उसकी आवाज कैसे आ रहे थी? Vroom vroom Thrilled means होता है उत्तेजित हो ना The bicycle with full strength Full strength means होता है पूरी ताकत से ते जसनी क्या कर रही थी? पूरी ताकत से cycle को पैडल मार रही थी And what a miracle Miracle means होता है जादू और यह क्या? जादू The bike's front walls rose from the ground Cycle के आगे का पहिया थोड़ा सा उठ गया And then the rear one और पीछे का भी The bike was flying now Flying means होता है, flying means होता है उड़ना Bike अब क्या कर रही थी? मतलब cycle अब क्या कर रही थी? उड़ रही थी She placed faster and the bicycle went up and up 3, 4, 5, 50 meters Cycle अब कहां जा रही थी? ते जिसने cycle को पैडल मार रही थी और cycle थोड़ा और उपर कितना? 3, 4, 5, 50 meter उपर उड़ रही थी She was thrilled वह क्या हो गई? उतेजित हो गई Now, she was flying over the river River means होता है नदी अब वह क्या कर रही थी? नदी के उपर से उड़ रही थी She looked down वह नीचे देखे Down means होता है नीचे देखना Oh, is that a kite in the river? मतलब उसे आस्चर हुआ नदी में उसने क्या देखा? उसको उपर से इतना नहीं समझ मैं रही था कि वह क्या है? तो वह अपने आप से प्रेस में पूछती है कि क्या नदी में पतंग है? It was a boat नदी में क्या था? Now थी She turned the handle toward her village वह साइकल के handle को गाउं के दरफ मोर दी See, saw her school वह अपनी school को देखी Oh no! अरे, नहीं There are so many leaves of trees on the roof Roof means होता है छत छत पर, इसकोल के छत पर पेड़ की बहुत सारी पत्तियां पड़ी हुई है Leaf means होता है पत्तियां, roof means होता है छत I will clean them tomorrow मैं इसे कल साफ करूंगी Tomorrow means होता है आने वाला कल What else could see, see from there उसने और वहां क्या-क्या देखा Now, she was over the farms and fields अब वहा खेतों और मैदानों के उपर से उड़ रही थी Green field, हरे मैदान She was enjoying the beautiful view View means होता है द्रिश वहां सुन्दर द्रिश्यों का आनन्द उठा रही थी And then she noticed a flock of birds on her way Bird means होता है पक्षियां Flock means होता है जुंड और उसने उसी रास्ते पर पक्षियों के जुंड को आते हुए देखा She applied the brake उसने brake लगाया The fan stopped and then the bike start coming down पंखा घुमना बंद हो गया और cycle नीचे आने लगी Tejasvini closed her eyes and held the handle tightly Tejasvini ने अपने आखे बंद की और cycle के handle को कसके पकड लिया But within second, लेकिन कुछ second बाद धडाम, धडाम Oh maa, hey maa Oh my god, hey bhagwan, it was a dream, your sapna था She got up, वह उठी, washed her face, अपने चेरे को धोया And looked into the mirror और आइने की तरफ देखने लगी Hmm, it was a dream this time Hmm, इस समय यह सपना था But it will not be a dream forever लेकिन आगे यह सपना नहीं रहेगा She promised herself Herself means होता है अपने आप से उसने अपने आप से यह वादा किया I will make a bike like this and fly over my village मैं इसी तरह की cycle बनाऊंगी और अपने गाउं के उपर से उड़ूंगी She smiled at herself in the mirror वह अपने आपको आइने में देखी और मुस्कुराई Thank you अ baik बुक्रूं क्रिशों ke ए्राई अफकर बुक्रण भता है मुक्राई करेगे ऊ favour क्र रच्रूंगी अग्रूंगी अपने कि और है वह हो उता है प्राई कि और अए अवा RS क्रूंगी तर अवस्ता है अभ़ष एकर ओया